हाई फ्रेंड्स मरे तुनाकपाल देखे एक और बॉर्डर लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए ये बॉर्डर आप किसी पे भी डाल सकते है चाहे तो फ्रॉक में डालिये इसकी ट्यूनिक बनाई ऐसा बॉर्डर डालके या सिरफ आप बाजू में कार्डिगन के बाजू म बाजू में डालियेगा किसी पे भी आप इस बॉर्डर को डाल सकते है अब थोड़ी से कैलकुलेशन आपने इस बॉर्डर के लिए करनी है कि किस तरीके से आप इसे जो है बनाएंगे वो मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ अब देखे यहां पे तो जो है एक तो मैं इसी कैलकुलेशन बता दूँ अब यह जो मैंने आप देखेंगे यहां पे यह बीच में तीन का एक किया है जो आगे मैंने आपको बताया है यह मैंने एक दो तीन चार पाँच छे साथ और यह आठ आठ बार जो इसमें मैंने है तीन का एक किया है याने कि तीन फंदों का आठ बार, अब आपने तीन का एक किया तो यानि आपके दो फंदे गटे आपने जब तीन का एक किया आपके दो फंदे गटगये उक तेफिर आप इट ताइमज किया है, यानि कि आठ था बार, दो को को करोगे, 6周 60 Всёग किसदяти عञा लाइन में racist 15 stitches को decrease कर रहे हैं गटा रहे हैं अब फंदे की calculation अगर आपको किसी बच्चे के लिए बनाना है जैसे मुझे ये बच्चे के लिए बनाना था तो मेरे को 32 फंदे यहां पर चाहिए थे 30 या 32 जो भी है अब 32 फंदे है यहां पर और आपने इसकी जो मैं आपको लाइन बताती कितनी बार हमने जो है इसे गटाया मैं बता देती हूँ आपको देखे एक तीन चार पांच अब ये पांच बार अगर आपने इसे गटाया तो आपके पास जो है 80 फंदे गट गए पांच बार अगर आपने गटाया यानि की कैसे देखेगा आप एक लाइन में 16 फंदे गटा रहे हैं और 16 फंदो को आप 5 बार गटा रहे हैं तो 16 को अगर हम 5 से करते हैं तो हमारे पास 80 फंदे हमारे गट जाते हैं अब ये 80 फंदे और 7 में आपने 32 फंदे जो आपको बाजू के लिए चाहिए 80 प्लस 32 जो बाजू के लिए चाहिए आप इनको प्लस करोगे यह आपका दो आया 8, 9, 10, 11, 111 जो actually मैंने इसमें डाले है 112 पंदे डाले और उसके बाद मैंने 5 बार गटाया 5 बार सीधी लाइन में गटा रही हूँ तो आपकी पूरी लाइन्स दस हो जाती है 5 बार गट जाते है तो यह आपको इस तरीके से calculation करनी है तब आप चाहे उसे फ्रॉक में डालिए किसी में भी डालिए ट्यूनिक में डालिए वो करनी है आपने basically देखना है कि आपने कितनी बार गटाना है 5 बार गटाना बहुत एनफ है उससे जादा बड़ी फिल अच्छी भी नहीं लगती है 5 बार गटाओगे तो आपने 80 फंदे तो गटाने ही गटाने है तो 80 प्लस जो आपको चाहिए फंदे चाहे 30 चाहिए 32 चाहिए 40 चाहिए जितने भी चाहिए वो प्लस करके आपके पास जो है फंदे निकलाते हैं जैसे यहाँ पे 112 फंदे निकले हैं और मैंने यहाँ 112 डाले तो exactly गटातवे 5 पर गई हूँ तो मेरे पास यहाँ 32 फंदे इस समय बचे होए हैं इस तरीके से इसकी हम calculation करते हैं तो चलिए आगे step-by-step आपको बताया कि आप इस तरीके का बॉर्डर जो है अपने किसी भी उसमें कैसे डाल सकते हैं रधर आप यह गले पे इस तरीके का बॉर्डर चोटा सा बना के उसे सिल सकते हैं अब यह जो मैं आपको बताने जारी हूं यह मैंने normal wool ली है और 10 नंबर की इस तरीके से आप करेंगे तो अब देखे यह 112 फंदे हैं आप अपने हिसाब से अपने बच्चों के इसाब से फंदे उस इसाब से रखिएगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, अब ये तीन जो फंदे हैं, इन्हें मैंने तीन का एक करना है, तो आप ये सेकंड वाला फंदा ऐसे उतार के, इस तरीके से बैक से पहला फंदा लीजेगा, और इसे इस पर चड़ाईएगा, और इन तीन फंदों को आपने ऐसे एकठा फ फिर यहां से मैं ग्यारा फंदे लूँगी, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस और ये ग्यारा, अगेन मैंने तीन का एक करना है, देखिए, एक तरीका तो मैंने ऐसे बताया, दूसरा तरीका आप ऐसे कर सकते हैं कि इन दोनों को आपने इस तरीके से डाल के इसे उतार देना है, फिर वापस लेना है, और इन तीनों को आपने एक त्था बनाना है, देखिए, वापस लिया, एक और फंद आप ने 7 मैं लिया और 3 का एक कर दिया वैसे ही exact आएगा जैसे ये बताए फिर 11 फंदे बनाने हैं अब last तक आपने ऐसे करना है last में हमारे पास 6 फंदे होंगे यहां से हमने 11 फंदे करने हैं 2, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 और ये 11 फंदे आपने करें अगेन वही ये 2 फंदे ऐसे उतारूँगी इस तरीके से वापस लूँगी और 3 फंदों को 3 का जो है एक करूँगी इस तरीके से ये अब यहां तक पूरी लाइन ऐसे जाएगी last में हमारे पास 6 फंदे बचेंगे अब उल्टी लाइन अपने पूरी उल्टी करनी है आप अपने हिसाब से फंदे उस हिसाब से देख लिजेगा अब ये लाइन पूरी उल्टी जाएगी अब यही चीज हमने दो लाइन्स दोराते वे जाने है जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला लेकिन अब फंदे गटते जाएंगे पहले 11 फंदे थे अब 9 ही बीच में रहेंगे बस ये चीज दियान में दरखते एगा कि इसमें हमेरे फंदे गट रहे है क्यों क्योंकि हमारे फंदे बढ़ नहीं रहे है अब यह देखिए उल्टी लाइन पूरी हो गई है अभी हम फिर से सीधे लाइन पर है यहां पर मैं बता दू हम फंदे गटा रहे हैं कहीं बढ़ा नहीं रहे है इस चीज का आपको ध्यान रखना आप जो बता रही है उसके बाद आपको यही चीज रिपीट करते वे जानी है at least उपर तक देखे वो कहां तक जानी है वो मैं आपको बता दूँगी अब एक दो तीन चार और ये पांच पहले छे फंदे थे देखे फंदे गटते वे जाएंगे अब छे है अब पांच है ये वही चीज इन दो को उतारा और ऐसे लिया और तीन का एक कर दिया सेम जगा प फंदे बनेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और ये नौ फिर से देखे वही पर आगे जहां पर हमने तीन का एक किया था इन दो को आपने ऐसे उतारा वापस लिया और फिर तीन का एक कर दिया अगे नौ फंदे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ देखे फिर से ये लिए ऐसे इन तीनों को तीन का एक कर दिया पूरी लाइन ऐसे जाएगे अब पहले ग्यारा फंदे थे बीच में अब नौ फंदे इसके बाद शात हो जाएंगे फिर पांच हो जाएंगे अभी हमें ऐसे इस तरीके से करते यह जाना है यह आगए हम एक फंदा एक्स्ट्रा हो गया दो दो चार पांच छे साथ आट नौ अगेन वही दो को उतारूंगी ऐसे लूंगी और इस तरीके से तीन का एक करूंगी अब यही दो लाइन एक लाइन इल्टी जाएगी पूरी और इस तरीके से आप गटाते वे तो आप कर दने दो कि पीः आप जाओगे अब देखे यह मैं गटाथी वही गई हूँ और यहाँ पर मेरे पास इस समय मैं 32 फंदे रहते हैं 122 फंदे थे और यहां पर मैं गटाते वे गई हूं 32 फंदे रहते हैं अब इसे मैं प्लेन प्लेन बनाओंगी आप यह देखें किती सुन्दर सी यह फ्रिल यहां पर बनी है बहुत ही सुन्दर सी बनी है अब यह जो है हम जिस तरीके से आप चाहे तो इसमें एक और इसी तर बना रही हो फ्रॉग बना रहे हैं चाहे आप बाजू बना रही है बाजू में भी देखें बहुत सुन्दर लगती है इस तरीके से आता है ऐसे फ्रिलाएगा बच्चे के हाथ में बहुत सुन्दर लगेगा अब आपने क्या करना है अब आपने जस्ट इसको सीधा सीधा जितने फंदे आपको चाहिए, उतने फंदे तक आपको इसे घटाना है, और बाकी आपने इस तरीके से सीधा सीधा बनाना है, तो ये जो बॉर्डर है, ये आप किसी पे भी डाल सकते हैं, बच्चों के स्वेटर्स पे, फ्रॉग बना रहे हैं, ट्योनिक बना रहे हैं, या फिर नॉर्मल काडिगन भी बना रहे हो, तो आप इस तरीके का डाल सकते हैं, देखिए, मैं सीधा निट कर रही हूँ, इसके बाद परल याने की, अगर आपने इसके बाद डिजाइन भी कोई डालना है, तो आप वो भी उसमें डाल सकते हैं, तो अभी मैं 32 फंदे हैं, आ आगे बढ़ाते हुए जाएंगे, ये दिखा दिया, ये अब नॉर्मल जैसे हम बना रहे हैं, उसी तरीके से बनाएंगे, इसे मैं आपको आदा करके दिखा देती हूँ, तो ये बॉर्डर आप कहीं पे भी किसी पे भी बना सकते हैं, किसी के लिए भी, चाहे आप फ्रॉ ये देख लिचे, इस तरीके से आएगा ये अब, देखें कितना सुन्दर सा आगे फ्रिल बन गया, आप से इस तरीके से भी लगा कि देख लिचे, देखें कितना प्यारा जो है, ये आपके बाजू में या नीचे एक फ्रिल बन जाएगा, तो चलिए फिर बनाईए और शेर जरू कीचेगा सब के साथ थैंक यू